एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग। तो देखिए फ्रेंड्स, पिछले वीडियो में हमने जो एक साल से लेकर तीन साल तक के बच्चों के लिए फुल बाजू स्वेटर बुनना स्टार्ट किया है। आज इस स्वेटर की पार्ट नंबर फोर है। इससे पहले मैंने तीन पार्ट अपलोड कर दी है इस स्वेटर की, पार्ट वन, पार्ट टू और पार्ट थ्री। तीनों पार्ट्स में मैंने ये दोनों पल्ला और गला बनाना आपको बता दी है। आज इसकी फोर्थ पार्ट है। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे इसकी स्लीव कैसे बनाएंगे। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कैसे बनाएंगे इसे हम। तो देखिए एक स्लीव हमने यहाँ पर तैयार कर ली है और ये जो डिज़ाइन है ये मैंने सिर्फ सेंटर में डाली है। आप चाहे तो इस स्लीव में पूरा ऑल ओवर डाल सकते हैं। मैंने पूरा जो है इसमें इस तरीके से लाइनिंग बनाई है और सेंटर में एक डिज़ाइन हमने डाली है। आप अपने अकॉर्डिंग इसमें जो है चेंज कर सकते हैं, चाहे तो ऑल ओवर डिज़ाइन डालें, चाहे तो जैसे मैंने बनाई है वैसे बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर जो है मैंने सेम ऊन ली है दोनों ही कलर और सिलाई मैंने दस नंबर की ली है। पूरा पल्ला मैंने दस नंबर से बनाई है। यहाँ पर मैंने स्लीव के लिए बॉर्डर में फोर्टी फंदे डाले हैं, चालीस फंदे डाले हैं। डिज़ाइनर बॉर्डर रखा है और एक सीधे एक उल्टे का ये डिज़ाइन डाली है बॉर्डर में। और ये जो डिज़ाइन है ये जो है यहाँ से यहाँ तक लेंथ इसकी बारह सिलाई बनाई है और इसमें अब हमें फंदे बढ़ाने हैं। चालीस फंदे मैंने डाले हैं, ऊपर में छः फंदे बढ़ाऊंगे। बॉर्डर के बाद दो सिलाई हमें प्लेन बनानी है, सीधी और उल्टी। सीधी सिलाई में मैं यहाँ पर फंदे बढ़ाऊंगी। तो छः फंदे कैसे बढ़ाऊंगी देखिए, थोड़ी थोड़ी गैपिंग में हम यहाँ पर टोटल छः फंदे ऊपर बढ़ाएंगे। तो पहला फंदा ये सीधा बनाया, फिर सेकंड वाले फंदे में हम फंदा बढ़ाएंगे। तो इसके लिए ये सीधा बनाया, बैक से ऐसे सिलाई डालकर फिर से इसी फंदे में से एक फंदा और बना देंगे। यहाँ पर एक फंदे में हमने दो फंदा कर लिया और थोड़े से फंदे और बनाएंगे सीधा सीधा, एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये यहाँ पर एक फंदा बढ़ा देंगे इस तरीके से। तो थोड़ी थोड़ी गैपिंग देकर टोटल छः फंदे यहाँ पर मैं बढ़ा लूँगी। यहाँ पर एक, फिर यहाँ यहाँ इस तरीके से करते हुए लास्ट यहाँ पर एक, टोटल छः फंदे। देखिए फ्रेंड्स ये मैंने लास्ट तक कर ली है। यहाँ पर एक फंदा और इंक्रीज़ करेंगे, ये देखिए इस तरीके से सेम, और लास्ट वाला फंदा सीधा बुन देंगे। तो यहाँ पर नीचे मेरे चालीस फंदे थे, ऊपर मैंने छः फंदे बढ़ाकर टोटल यहाँ पर फोर्टी सिक्स फंदे कर लिए। ठीक है, अब उल्टी तरफ से पूरी सिलाई हम अब उल्टा बनाएंगे, देखिए इस तरीके से। उसके बाद डिज़ाइन को डिवाइड करेंगे और साइडों से कैसे फंदे बढ़ाने हैं वो बताऊंगी। तो पहले मैं इस सिलाई को कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स ये उल्टी सिलाई मैंने लास्ट तक कंप्लीट कर ली है। अब यहाँ पर हमें कलर चेंज करनी है और डिज़ाइन के लिए फंदे को डिवाइड करना है। तो सबसे पहले ये जो डिज़ाइन मैंने डाली है इसके लिए हमें जो फंदे चाहिए वो एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात फंदे सेंटर में चाहिए और बाकी फंदों को हम इस तरीके से सीधा और उल्टा बुनेंगे। और ये जो लाइनिंग हमने बनाई है ये सीधी तरफ से भी सीधा बुनी जाएगी और उल्टी तरफ से भी सीधा। और बस ये जो डिज़ाइन है ये सात फंदों की है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर ये जो फंदे हमने डाले हैं सबसे पहले ये सेंटर में सात फंदे निकालेंगे, उसके बाद साइड से जितने फंदे आते हैं उनको हम सीधा बुनेंगे।
तो अगर आपके पास फंदे कम या ज़्यादा है तो इस तरीके से आप डिवाइड करें। सेंटर के सात फंदे आप पहले निकाल लीजिए और उसके इसमें टोटल फंदे आप पहले देख लीजिए, उसके बाद सेंटर के सात फंदे निकालें और उसके बाद ये जो साइड से फंदे हैं उनको आप सीधा या उल्टा अपने हिसाब से बना लीजिए, ठीक है। जैसे भी आपको डिज़ाइन डालनी है वैसे कर लीजिए। तो मैं पहले सेंटर के सात फंदे निकालती हूँ और बाकी साइड से कितने फंदे होते हैं वो मैं आगे आपको बताती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हम डिवाइड कैसे करेंगे। पहले हम यहाँ से यहाँ तक बीस फंदे बना लेंगे सीधा, जो दूसरा कलर है उसके साथ। जिस भी कलर से आपको डिज़ाइन डालनी है उस कलर को आप यहाँ पर बेस कलर के साथ जॉइंट कर लीजिए और उसके बाद बीस फंदों को सीधा बना दीजिए। ये मैं अपने जो स्लीव है उस डिज़ाइन सॉरी उस फंदों के हिसाब से बता रही हूँ। अगर आपके पास फंदे कम या ज़्यादा है तो उस हिसाब से आप इसमें डिवाइड कीजिएगा। तो सबसे पहले हम इस कलर से बीस फंदे सीधे बुन लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने बीस फंदे सीधे बना दिए। अब यहाँ से दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह, बीस, बीस फंदे इस साइड से रखेंगे। इस फंदे को उतारेंगे, इसको बनाएंगे, इसे उतारेंगे, इसे बनाएंगे, इसे उतारेंगे। तो इस तरीके से हम इसको करेंगे। तो ये एक फंदा उतारा, इसे बनाया, इसे उतारा, इसे बनाया, ऐसे उतारा, इसे बनाया और इसको उतार दिया। ये चार फंदे को हम स्लिप करेंगे और बाकी यहाँ से देखिए दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अट्ठारह और उन्नीस, उन्नीस फंदे हमारे साइड से रहेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक साइड से हमारे बीस फंदे हैं और एक साइड से हमारे उन्नीस फंदे रहेंगे। अब इन फंदों को हम सीधा सीधा बुन देंगे। तो यहाँ पर फंदे एक का जो है कम पड़ रहे हैं क्योंकि यहाँ पर एक साइड से एक फंदा ज़्यादा है, एक फंदा कम है, तो इससे आपकी स्लीव में कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो इसी तरीके से आप डिज़ाइन को सेट कर दीजिए। बस ये वाला जो डिज़ाइन है इसको सेंटर में ही आपको सेट करनी है। तो इस तरीके से सीधा सीधा मैं बुन देती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट तक हमने इसको बना ली है। अब सेकेंड रो डिज़ाइन के ये रॉन्ग साइड से पहला फंदा इस तरीके से उल्टा बनाएंगे। आप चाहे तो इसे स्लिप कर सकते हैं। उसके बाद उन पीछे की तरफ और बाकी फंदों को यहाँ से यहाँ तक हम सीधा बना लेंगे। देखिए ये जो स्लिप किया है इससे पहले हम बाकी फंदों को सीधा बना लेंगे। देखिए ये हमने यहाँ तक बना ली है। अब ऊन अपनी तरफ करके इस वाले फंदे को स्लिप करेंगे, ये वाला फंदा सीधा बुनेंगे, फिर ऊन अपनी तरफ करके इसे स्लिप करेंगे, ऊन पीछे इसे बनाएंगे। तो ऐसे ही हम डिज़ाइन को रिपीट करेंगे। इस डिज़ाइन को मैंने फर्स्ट पार्ट में बता रखी है, अगर आपने नहीं देखी है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर आप चाहे तो चैनल पर विजिट करके भी ये फर्स्ट पार्ट इसकी देख सकते हैं। तो डिज़ाइन मैंने बिल्कुल डिटेल्स में पहले वीडियो में बता दी है। और बाकी फंदों को ऐसे सीधा सीधा बुनते हुए जाएंगे लास्ट तक। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी सेकेंड रो भी कंप्लीट हो गई है डिज़ाइन की। अब थर्ड रो जो कि सीधी तरफ से, यहाँ पर भी कलर चेंज करेंगे, जो भी बेस कलर है उससे लेंगे और पूरी सिलाई सीधा सीधा बनाएंगे। हमने यहाँ पर फंदे बढ़ाए हैं नीचे, तो अब हम फंदे को नहीं बढ़ाएंगे।
छः सिलाई के बाद हम यहाँ पर दो फंदे दोनों साइड से बढ़ाते हुए जाएंगे। छः छः सिलाई के बाद आपको फंदे यहाँ पर बढ़ाने हैं, एक इस तरफ से और एक इस तरफ से। तो ये दो सिलाई कंप्लीट हुई है और दो सिलाई मैं बनाऊंगी। फिर इस कलर से, लाइट कलर से दो सिलाई बनाने के बाद फिर सीधी तरफ से हम फंदे बढ़ाएंगे। तो पहले मैं ये कंप्लीट कर लेती हूँ छः सिलाई, उसके बाद आगे आपको दिखाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने छः सिलाई बना ली है। इस कलर से दो सिलाई, फिर बेस कलर से दो सिलाई और दूसरे कलर के साथ ये दो सिलाई, टोटल यहाँ पर छः सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब दो फंदे हम दोनों साइड से बढ़ाएंगे, एक फंदा इस साइड से और एक फंदा इस तरफ से। तो दो फंदे हम हर छः सिलाई के बाद बढ़ाते हुए जाएंगे। तो एक बार मैं बढ़ा कर दिखा देती हूँ, बाकी ऐसे ही आपको रिपीट करते हुए पूरे स्लीव में लंबाई पूरा होने तक कंप्लीट कर लेनी है, ठीक है। तो इस तरीके से हम अपना बेस कलर लेंगे और पहला फंदा ये यहाँ पर सीधा बनाएंगे। उसके बाद दूसरे वाले फंदे में हम फंदा बढ़ाएंगे। तो एक फंदा इस तरीके से सीधा बनाएंगे, इसको गिराएंगे नहीं, बैक से ऐसे सिलाई डालकर फिर से इस फंदे को सीधा बना देंगे। तो यहाँ पर मेरी ऊन इस तरीके से आ रही है, देखिए। अब यहाँ से पूरी सिलाई यहाँ तक सीधा बना लेंगे, लास्ट के दो फंदे रहने तक, ठीक है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये लास्ट के दो फंदे रहने तक पूरी सिलाई मैंने सीधा सीधा बना ली है। अब यहाँ पर देखिए लास्ट में इस वाले फंदे पे हम फंदा बढ़ाएंगे। तो एक फंदा यहाँ पर इंक्रीज करेंगे, पहले इस फंदे को सीधा बनाया और फिर इसी में से बैक से ऐसे सीधा बना देंगे। तो एक और लास्ट वाला फंदा ऐसे सीधा बुन देंगे। तो ऐसे ही हम हर छः सिलाई के बाद फिर से उल्टी तरफ से पूरी सिलाई उल्टा उल्टा बनाएंगे। फिर जब हम कलर चेंज करेंगे तो ये जो लाइट कलर की दो सिलाई है इसको लेकर काउंट करेंगे, दो चार छः, इस तरीके से छः सिलाई और बनाएंगे। उसके बाद एक फंदा इस साइड से और एक फंदा दूसरे साइड से बढ़ाते हुए इसको रिपीट करते हुए हम जाएंगे। ये देखिए इस तरीके से इसको रिपीट करते हुए जाएंगे। यहाँ पर देखिए यहाँ पर बढ़ाया, फिर यहाँ, फिर यहाँ, फिर यहाँ, इस तरीके से करते हुए हर छः सिलाई के बाद एक एक फंदा इसमें बढ़ाते हुए जाएंगे। टोटल यहाँ पर लगभग सेवेंटी से सेवेंटी फोर तक फंदे होने चाहिए। मेरे यहाँ पर सेवेंटी टू फंदे हुए थे। तो इसी तरीके से मैं दूसरे स्लिप में भी ऐसे ही फंदे बढ़ाते हुए जाऊंगी और सेवेंटी के ऊपर इसमें फंदे रख के उसके बाद इसको बंद करेंगे। कैसे करेंगे वो मैं आगे आपको दिखाऊंगी। तो इसकी जो लंबाई है यहाँ से देखिए यहाँ तक, और इसकी शेप भी देख लीजिए इस तरीके से ही आएगी। देखिए यहाँ से यहाँ तक लगभग बीस से इक्कीस लाइन मैंने लाइट कलर की बनाई है और उसके बाद इन फंदों को मैंने घटाया है। तो मैं पहले उस स्लीव की लंबाई कंप्लीट कर लेती हूँ, उसके बाद मैं आपको इन स्टेप से भी बता दूंगी इसकी लंबाई हमें कितनी रखनी है और लाइन के हिसाब से भी मैं इसमें बता दूंगी कितनी रखनी है, ठीक है। और उसके बाद कैसे इसकी कटिंग करनी है वो मैं आगे आपको बताती हूँ। तो पहले मैं दूसरे स्लिप की लंबाई कंप्लीट करके फिर आगे का आपको दिखाती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, ये मैंने अपनी स्लीव की जो लंबाई है वो कंप्लीट कर ली है। इस तरीके से ये बनी है। टोटल यहाँ पर सेवेंटी टू फंदे मेरे इंक्रीज होते होते कंप्लीट हुई है। अब यहाँ पर इसकी जो लंबाई है वो मैं आपको इन स्टेप से नाप के दिखा देती हूँ, उसके बाद डिज़ाइन के हिसाब से भी मैं बता दूंगी। तो सबसे पहले ये देखिए यहाँ से ये यहाँ से लेके नीचे तक बिल्कुल बॉर्डर तक जहाँ हम कटिंग करेंगे तो थोड़ा सा और बनेगा ये, लेकिन जो इंच लंबाई मैंने रखी है बाजू की वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये यहाँ से लेके यहाँ तक लगभग साढ़े दस इंच इसके लंबाई कंप्लीट हुई है। हाफ इंच और बनेगी जिसमें हम कटिंग करेंगे। तो टोटल आप मान के चल लीजिए यहाँ पर ग्यारह इंच की आपको ये स्लीव बना लेनी है। थोड़ा सा एक साल के लिए बड़ा बनेगा, लेकिन तीन साल तक के बच्चे को मैं बना रही हूँ तो थोड़ा सा ये परफेक्ट आपका बनेगा। तीन साल के बच्चे को आराम से आएगी। एक साल से इसलिए बता रही हूँ क्योंकि हैंडमेड प्रोजेक्ट हम जो बनाते हैं काफ़ी मेहनत लगती है इसमें और इसमें काफ़ी टाइम भी लगता है। तो अगर दो तीन साल इसको यूज़ नहीं करेंगे तो फिर मेहनत का कुछ नहीं होता। तो इसलिए मैं थोड़ा बड़ा बनाती हूँ ताकि फोल्ड करके बच्चा एक दो साल पहन ले, उसके बाद आगे भी इसको पहन सकता है। तो अब देखिए यहाँ पर इसकी लंबाई जो है मैं डिज़ाइन के हिसाब से बताती हूँ। ये जो हमने दारी बनाई है लाइनिंग इस लाइट कलर से, तो ये मैंने 21 लाइनिंग बनाई है, 21 लाइन मैंने इसमें बनाई है और दो लाइन बनेगी जिसमें हम कटिंग करेंगे। तो सबसे पहले देख लीजिए नीचे से इसको काउंट करते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अट्ठारह उन्नीस बीस इक्कीस, टोटल इक्कीस लाइन हमारी ये बनकर आई है और दो लाइन हमारी आगे बनेगी जिसमें हम कटिंग करेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें जो कटिंग हम करेंगे वो तीन दो एक की करेंगे, जो हमने मुद्दे पे कटिंग की थी सेम उसी तरीके से। उसके बाद हम इसको बंद कर देंगे एक, एक साथ, ठीक है। तो पहले मैं आपको दिखाती हूँ, इसमें ये लंबाई मैंने बता दी है, फंदे का भी मैंने बता दी है। ये बिल्कुल एक साल से लेकर तीन साल तक के बच्चे को बहुत ही आराम से आ जाएगी। और कटिंग देख लीजिए यहाँ पर बिल्कुल सिंपल तरीके से करूँगी, तीन दो एक इस तरफ से करूँगी और तीन दो एक इस तरफ से, और बाकी जितने फंदे सिलाई में रहेंगे उनको हम एक साथ बंद कर देंगे। तो अब देखिए कलर चेंज करेंगे, यहाँ पर ये जो लाइट कलर है इसी को लेंगे और उसके बाद ये देखिए एक फंदा सीधा बनाया, फिर दूसरा फंदा जब हम सीधा बनाएंगे उससे पहले जो डार्क वाला फंदा है, सॉरी धागा है, इसको हम ऐसे फंसा देंगे ताकि यहाँ पर ये ऊपर की बिनाई हो सके आराम से, ठीक है। तो ये देखिए एक फंदा, फिर इससे बनाने से पहले इसको ऐसे दबाएंगे, देखिए ये दूसरा वाला और ये तीसरा। तो यहाँ पर हमने तीन फंदे की कटिंग कर दी है इस तरीके से ऐसे, सॉरी पास से दिखाती हूँ आपको। ये देखिए ये तीन फंदे की कटिंग हो गई है और बाकी फंदों को हम अपने डिज़ाइन के हिसाब से कंप्लीट करेंगे। ये पूरा सीधा सीधा बनेगी, बस यहाँ पर हमें डिज़ाइन डालनी है जो कि एक फंदा स्लिप करना है, एक फंदे को बनाना है। तो ये सेंटर में ये वाला डिज़ाइन हम रिपीट करेंगे और बाकी फंदों को सीधा, फिर रॉन्ग साइड से आपको दिखाती हूँ। देखिए सीधी सिलाई हमारी बन गई है। अब आ जाइए दूसरी सिलाई जो कि उल्टी तरफ से। यहाँ पर सबसे पहले हम तीन फंदों को इस तरीके से घटाएंगे। देखिए दो फंदे एक साथ ले लिया और दो का एक कर दिया, एक, फिर इसको ऐसे लिया, ये दूसरा और ये तीसरा। तो हमने ये तीन फंदों को इस तरीके से बंद कर दिए। अब उन पीछे यहाँ से हम सीधा सीधा बुनेंगे यहाँ तक, ठीक है। उसके बाद ऊन अपनी तरफ करके जो स्लिप किया हुआ फंदा है उसे हम स्लिप करेंगे, जिसे बनाया उसे हम बनाएंगे, जिसे स्लिप किया उसे स्लिप करेंगे और जिसे हमने बनाया उसे बनाएंगे। और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक डिज़ाइन रिपीट करेंगे। बाकी जो लाइट कलर के फंदे हैं उनको हम सीधा सीधा बुनेंगे। तो ऐसे ही हम अपने दूसरी सिलाई जो कि कटिंग की कंप्लीट कर लेंगे लास्ट तक। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमने लास्ट तक कंप्लीट कर ली है और लास्ट वाला फंदा हम इस धागे से उल्टा बना देंगे। अब यहाँ पर कलर चेंज करेंगे और यहाँ पर सीधी तरफ से हम एक सॉरी दो फंदा घटाएंगे। तो पहले इस फंदे को स्लिप करेंगे, उसके बाद इस फंदे को सीधा बनाएंगे, लेकिन उससे पहले इस धागे को ऐसे फंसाएंगे ताकि ऊपर की बुनाई हम आराम से कर सके। तो देखिए एक, ये दूसरा फंदा भी बनाएंगे, उससे पहले इसको ऐसे फंसाया और ये दो, देखिए ऐसे ये हमने दो फंदे की कटिंग कर दी है और पूरी सिलाई ये सीधा बनेगा हमारे डार्क कलर से। उसके बाद रॉन्ग साइड से हमें दो फंदे घटाने हैं। तो पहले मैं सिलाई पूरा कंप्लीट कर लेती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, सीधी सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब उल्टी तरफ से यहाँ पर दो फंदा हम घटाएंगे। तो सबसे पहले इन दो फंदों, ये लास्ट वाला फंदा मैंने स्लिप कर लिया है। तो अब इन दो फंदों को एक साथ लेकर ऐसे उल्टा बुनेंगे, फिर इसको ऐसे लेंगे और फिर ये दो फंदे एक साथ लेकर दो का एक कर देंगे और बाकी फंदों को उल्टा उल्टा बुनते हुए लास्ट तक कंप्लीट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी उल्टी तरफ से एक सिलाई कंप्लीट हो गई है। अब आ जाइए सीधी तरफ से यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर हमने ये लास्ट वाला फंदा इस कलर से बना लिया है। अब इस फंदे को ऐसे स्लिप करेंगे, उसके बाद दूसरा वाला फंदा हम बनाएंगे, लेकिन उससे पहले ये जो हमारी कलर है इसको फंसाएंगे पीछे की तरफ से ऐसे, और फिर एक फंदा बनाएंगे ऐसे। देखिए इसको उतार दिया हमने, ठीक है। और बाकी डिज़ाइन के हिसाब से ही बनाते हुए लास्ट तक जाएंगे यहाँ तक, और ये डिज़ाइन हम रिपीट करेंगे सेंटर का, ठीक है। ये देखिए सीधी सिलाई बन गई है। अब उल्टी तरफ से एक फंदा घटाएंगे। तो पहले इन दो फंदों को ऐसे लेकर उल्टा बुनते हुए ऐसे कर लेंगे, फिर उन पीछे यहाँ से ये पूरा सीधा बनाएंगे यहाँ तक, फिर ये डिज़ाइन रिपीट करेंगे, फिर यहाँ से यहाँ तक लाइट कलर से सीधा सीधा बनाते हुए जाएंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, ये उल्टी सिलाई भी कंप्लीट हो गई है। अब सीधी तरफ से यहाँ पर देख लीजिए, पहले हमने तीन फंदा कटाए, फिर दो, फिर एक, इस तरफ से भी तीन दो एक की कटिंग हमने कर दी है। और बाकी जितने फंदे हैं, अब ये जो लाइट कलर है इसको हम कट कर देंगे और डार्क कलर से हम इसकी फंदे को निकालेंगे। तो इसकी जो किनारी है कुछ इस तरीके से ही आएगी। देखिए यहाँ पर हमने कट आ, कट करके फिर ये वाले जो आ, कलर है बेस कलर, इसके साथ मैंने ये सारे फंदों को बंद की है, तो इस तरीके से ही आएगी। आप चाहे तो ये जो लाइट कलर है इसी से आप फंदे को निकाल सकते हैं, लेकिन मैं मैंने यहाँ पर कलर को चेंज कर दी है। तो देखिए कैसे करेंगे इसे हम सारे फंदों को अब हम एक एक करके बंद करते हुए जाएंगे। तो पहले एक फंदा तो ये हमारा है, इसको छोड़ के दूसरे वाले फंदे को बनाएंगे, इसके ऊपर से इसको गिराएंगे। हल्का सा लूज़ रखिएगा ताकि सिलाई करने में आपको दिक्कत ना आए। यहाँ पर बिल्कुल टाइट फंदे नहीं निकालना है आपको, बस ऐसे हल्के हाथों से ढीले ढीले फंदे को उतारना है ऐसे।
तो अब इसी कलर के साथ ये सारे फंदे हम बंद करेंगे ऐसे एक एक करके। देखिए फ्रेंड्स, ये फंदे को मैंने निकाली है और लास्ट वाला फंदा यहाँ पर मेरा ये है। अब ये जो धागा है डार्क कलर का, इसको हम थोड़ा सा लंबा करके कट कर देंगे ताकि यहाँ पर हम स्लीव की सिलाई आराम से कर सके। इतना लंबा हम इसको कट करेंगे। तो पहले मैं इसको कट कर लेती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, ये कट कर दी है धागे को और इसके अंदर से अब हम इस धागे को ऐसे निकाल कर नॉट लगा लेंगे। ये देखिए, अब ये हमारी स्लीव बनकर तैयार हो गई है। दोनों ही स्लीव मैंने रेडी कर ली है, इस तरीके से आएगी। ये देखिए, ये देखिए दोनों स्लीव मेरी तैयार होकर इस तरीके से आ गई है। अब इसकी जो लंबाई है वो मैं आपको इंची टेप से फिर से दिखाती हूँ। कटिंग के बाद इसकी टोटल लंबाई कितनी हुई है, देखिए यहाँ से लेके ये लगभग 11 इंच की इसकी लंबाई कंप्लीट हुई है। देखिए, ठीक है, तो ये स्लीव आप अपने हिसाब से लंबा कम या ज़्यादा कर सकते हैं लंबाई में। इसमें जो है मैंने सिर्फ आपको इसका प्रोसेस बता दी है, बाकी आप अपने हिसाब से इसमें जो लंबाई है वो कम या ज़्यादा कर सकती है। तो ये हमारी दोनों स्लीव बनकर तैयार हो गई है। इसके बाद मैं इसको सिलूँगी, फिर फाइनल लुक कैसा आता है वो मैं आपको शॉर्ट वीडियो में बता दूंगी। तो सिलने का जो तरीका है बिल्कुल आसान है। सबसे पहले तो आप इस स्लीव को स्वेटर के साथ अटैच कर लीजिए, उसके बाद साइडों से सिलाई कर दीजिए, या फिर आप चाहे तो पहले आप जो स्वेटर है उसकी साइड दोनों साइड सिल लीजिए, फिर दोनों बाजू अलग अलग सिल लीजिए, फिर इसको आप अंदर की तरफ डाल के फोल्ड करके फिर इसको आप जो है सिल सकते हैं। तो दो तरीके से हम स्वेटर की सिलाई कर सकते हैं। तो अगर आपको सिलना नहीं आती है, अगर आप बिगिनर्स हैं तो मुझे कमेंट कीजिएगा, मैंने बहुत सारे स्वेटर सिलना बताई है, वहाँ से एक वीडियो आपको दे दूँगी, ठीक है, उसका लिंक मैं आपको दे दूँगी। और अगर फिर भी आपको दिक्कत आती है तो ये वाला जो स्वेटर मैं सिलूँगी इसकी एक शॉर्ट वीडियो बनाकर एक मिनट के अंदर अंदर मैं आपको ये पूरी स्वेटर सिलाई करके दिखा दूंगी। तो शॉर्ट वीडियो में ज़रूर डालूंगी, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके रख दीजिएगा ताकि शॉर्ट जब भी मैं डालूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे, ठीक है।
तो फ्रेंड्स, आपको ये वाला स्वेटर कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे उम्मीद है आपको ये ज़रूर पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर भी कीजिएगा अपने फ्रेंड्स ग्रुप में इस वीडियो को। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करके साथ में जो बेल आइकन है उस पर भी क्लिक करके रख दीजिएगा, ताकि इस तरीके का नई नई डिज़ाइन और प्रोजेक्ट जब भी मैं अपलोड करूँ उसके नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच जाए और आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सके। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी एक नए डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा और अपनी दुआओं में हमें याद कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। Thank you.